अधर्णिय दर्शक्विन पुर्षोत्म मास माहत्म को प्रभचन श्रिंखलामा यारू सबमा हार्दिक स्वागत एबम अभिवादन। इजो हमिले अध्या 13 को कथासार प्रस्तु गरे का थियों जहां दिड़धन्ना राजा को चिन्ता सम्मंधिविशे बश्तु विवेचन भाय का थिये। आज अध्या 14 को कथासार प्रस्तु गर्दैशुम् आउनु सेरों तेसपसी दिड़धन्ना राजा ले किये गरे र उनको अबस्ता कस्तो भाय। नईमी सार्णी सत्लमा सुतनामा पवराणिक रिशियर को सभामा बंदै हुनुम्छ। ये सरे दिड़धन्ना राजा र उनकी राणी गुण सुन्दरीले चिंतीद भायर लाम समय दिताए। राजा लाइता चिंता गर्णु को कारण था थियो और विचरी राणी लाकियो पनी था थे न। पति देव चिंतित भई काले उनी पनी चिंतित भई रागी थी। पति पत्नी भनेका यहुट इराथ का दुई पांगरावन, यहुटा कमजर भई और को शुता कमजर हुना पोगछा। तेसेले यहुटा को समाष्या और को लाई बताऊनी गर्णों परछा। येस बाट समस्य समाधान मा सयोग पुखच, वह न बने बिना कार्ण दुबै ला चिन्तीत गराऊँच, दीड धन्नवाले आपनो चिन्ता शिर्माति लाए बतायनन, फलता उनित चिन्तीत बहे बहे बहे, विचरी शिर्माति पनी वेकार मा चिन्तीत हुन पुगिन। तेसाईले निती साष्ट्र बन्च शिर्मान राश्चिर्माति सदयेवा तेत्तीस को मौड मा बहनु परच, विरिशेर पनी चात्तीस को अबस्ताम जाना दिनों हुन्न, तर दीड धन्न दंपत्त को अबस्ता बने सदयेवा शत्तिसके मौड मा थिए। एती कैमा एक दिन उनको दर्बार मा मार्शी बालमी की आई पुगी, प्रकृतिको युटा विशेस्ता के बने, जसले जे खोजे को हुँच, ढिलो चाडो तेई पुरियाई दिन च, यहाँ पनी तेश्तेई भयो, दीडधन्वा राजा सुगाले भनेने को कुरा को अर्था पत्मे भेटेंच, शिष्य पाउना गारव हुँच, सुयग्य शिष्य तर गुरु पाउना गारव हुँच, खोजनु परच पाईँच, गुरु आपहीं खोद्दे आउँच, चाहानु परच गुरु का भेटेलन, यो समाशे कसरी समाधन गरम, येस बारे मां चिंतन गर नको लागी, भगवान ले अथवावन प्रकिर्दिले सोतहा तत सम्मंदी विशे का गुरु लाई, पठाई दिन चन, उत्प्रेणा दिन चन, उनी भाई समक्ष जाहना को लागी, गुरु पनी तेस्ते ही, जस्तु आपुले खोजय को सा, तेस्ते ही पाईँच, ये दीड धन्वालाई सुगा को बचन बुजन सकने गुरु को आवसेक्ता थियो, अर्थात उनी तेई गुरु को आवसेक्ता बोध गरी रहे का थियो, तेई विशे विज्विज्य गुरु आईपके, महर सी बालमी के लाई देखना साथ, धन्वाले उठेर स्वागत गरे, कुनी म थियू पने आवदैगर्नों वला है वन्वार्णों पर श रर विधाईगर्नों पर श ये निये शनातन धर्मको विशेश्टा हो धर्म गुरु अरवले ये शेकाय का श देढ धन्वाले पनी ये सई गरे, स्वागत सतकार्व काम सके पसी, महर सी बालमी के लिए खुशी अने राजन तपाईको अतित्य बाता स्वंतुष्टाचू, अतिति लाई देवता समान मान्नो पर सभन्ने बिदान ता बचनलाई राम्ब्रे अनस्वरन गर्णो भायको राये छा, खुशी लाग्यू, तर तपाईको अनुवार मलिन देख्षू, मनो बईज्याईनी घरू अनुवार में बताऊं तेख्षू, तक आपनी आखा एक पालो अगाढ़ ने हूँ छा यहाँ पनी तैवाय को थिऊुःत्य देडाधिन्ना को मान्सिक बेचेइनी मन थिती अनुवार में बताऊं ती उनको आखा ही यहां बताऊं बताऊं। तेसे इले बालमिकले भने, वन्नोस एसको काड़ां क्य हो एथा सम्भब सवयुग पाउन हो नेचा। महर्शी बालमिकले कुरा सुनेर राजा देड़ धन्नाले आमनो समास्य बताऊं दे भने, ठीक भन्नोब गुरुबर अवता तेस्ताई छ। अरुधा ठीकाई थियो, देवता तथा पित्री हरु का क्रिपार हजूर हरु जास्ता बीतर आगा महर्शी हर्गो आशिर बादले सभाई रामरी चले को थियो। तर अश्ती एक दिन सिघार मा जादा बन्मा सुगाले भने को कुरा बुजन नसके रा हैरान छु। उनको कुरा सुने रा बालमिक गिले आश्चरिय मान देए भने सुगाले भने को कुरा हो गुरुवर क्या भने को थिवर। मार शिबालमिक आश्चे भुजे पाची दिड़ धन्माले बेली पिष्थार लगाऊ देए भने। यह की सम्सारमा रहे काती शुक भोगेर तेस्तरी गर्दैनों तत्व चिन्ता त जावुला पार कसो गरी। उसले मलाईनाई हेरेर यह कुरा पटक पटक दोर्याएको थिव। यह को अर्थ हो मलाईनाई भनियेको थिव। तर ते यह कुरा बुजना नसागेर चिन्दे चु। मेरा पासमा सबय चीजचन कुने ही चीजगो अबाब नभय पनी यह कुराले नीद हराम भई रहेको च। आज भाग्याले हजूर को दर्शन पाएं। मेरो चिन्ता निवाणा गरी दिनों होना आग्रह गर्दस। उनको कुरा चुने रर मर्षी बाल्मी केलिए द्वी घडी यदि अखाचिम मगरी प्रनायम गरे रंको बिगत बताउं दे भने। राजन तपाई को पुर्वा जण्मको कर्मसंसकार को प्रतिफ़ालो। जहां पोगे पनी मानिश लाई पूर्वा जन्म को कर्म संस्कार ले पिचाच हाड़े को हुँदाई। तपाय को जन्म संपन्न कोल्मा भयो यो पनी पहलिव को कर्म संस्कार के प्रतिफलो। अथा संपत्य कमाऊनों भयो, त्योपनी पूर्वकर्म समस्कार के प्रतिफलो हो, तर जती कमाऊनों भो, त्यती दान्र परुपकार को कारिये मां भने लगाऊनों भाये ना, तपाये को जिबन पनी अरकैली देखो, संपत्य पनी अरकैली देखो, तपाये को नामसम्म तपा तरसो अनसार अरुको हीत मा लगावनी काम बने घर्णुभईना। सोजो अर्थमा भन्नुपर्दा आपने सुख सहल मा मात्र लगाए रा नासो दुरूपय घर्णुभईना। तेसेले तपाईं के प्रारब्द सुगा को पद मा आयरा सचेद गरावने काम गरेको ताकि तपाईं लाई नासु दुरूपई गरे बापद मिर्थ्यू न विग्रियोस न पत्याय आउनुस तपाईं के पुर्वजन्म को चरित्र सुन्नुवस। पुर्वजन्म मा तपाईं दर्वेन देशको ताम्रपणी नदिक किनारमा बसने सुदेप नामको ब्रामण होनों थिय। तपाईं की भाहरिया ये गुण सुन्दरी तिती बेला गौतमी नामले परिशिये थिय। गृष्टी राम्रई चलेको थिय। तर संथान न भयको चिंताले बने मनमा सांती थिय। निकई तपाईं को मन लाई तपाईं को गृष्टी लाई निकई सतायको थिय। तपाईं को गृष्टी सुखत होना सकेको थिय। इसुता संतान का खातिर निकई प्रयास न गर्णों भय को वही न थपाई लेते ती वेला। जाने बुजे जती वैद्य कभिर्यास ले देखाऊनों भू। धर्मगुरोहर ले बताया अनुशार का धार्मे कृत्यपनी गर्णों भयो। यहां सम्मय की धामी जाक्ति लाई देखाऊनों समय बाँकी राखनों भुर। तथा आपी कई लागें तप़ाई को प्रयास तप़ाई को स्रम सबय निरर्थक भाई। सबय प्रयास निरर्थक रहे पशी तप़ाई आत्माहत्या गर्णों भनन थालनों भए। तर तपाई की भार्या, तपाई मांदा नी के बड़ी सूज-बूज की थियां, उनले समझामदे बनेन, पति देप एस्ते कुरा नगर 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 से, आत्म हत्या समादान होई ना, थब समाशी आओ, तपाई जस्तो विद्वान लाई एस्तो कुरा गर्णा सुआउं दाई दुखा पाई का थि, तपाई थाओ छा, आत्म हत्या ब्रामाण को अवस्ता पनी तेही नहीं हो, उनले पनी नसीब को विवरेज जाना कोद्दा दुखा पाई, ये शेके कार, उनको कुलमा धुन्दुकारी जस्तो जन्मियो, जस्तो लोकला पनी दुखा दियो, आपने खराब संतान जन्मेरा दुखा दिये कु थियो, अंगरा जालाई पनी, इसको अर्थ यो होई ना कि जेशा तेशा इमा संतुष्णा होनों पर्छा, प्रयास गरनों पर्छा, तर खोज पनी तेती सम्मा मात्र गरनों पर्छा, जती आपनो ख्यमत आचा, सोबंदा बड़ी जती चाई को भने आउनुस अरी भगवान को तपस्या गरू, जे गरनों पर्णियो वहां लेने गरनों ने सा, उनको तपस्या गर्दा कर्दम प्रजापति लाई कपिल जता सांख्या दर्शन का ज्याता संथान प्राप्त भयका थी, इसरी गोमती ले अनेइक द्रिष्ट आंता देर पती सुदेव लाई समझाये, तेस पसी सुदेव को पनी चित्त बुजो रा आत्महत्या को विचार चाडी उनी ताम्रपनी नदिक किनार मा बसी भगवान विष्णु को तपस्या गरना लाली, उनको तपस्या बाता खुशी भई का भगवान विष्णु गवानला देखनी बित्ते उन ले हर्शली गदगद होताई साष्टांग दन्दबत गरे। आधनिया दर्शक्विन येस अध्या को मटा मटी कथासार इने हुन। इप्रसंग बात्र हमिलाई निम्नानुशार संदेश काप्तवाय काचन। पहलो संदेश ता एह हो कि सिर्म श्रीमान्रा स्रीमती मिलेरण भरनु पर्चा। आपासी सलला मा समाश्या समादान करनौब पर्चा। गरने प्रयास गरनौब पर्चा। गवतमी को सललला लिैरा सुध Taleेव ले तप 27 अको मारग अप्नावनूले येई संदेश दीम्नशार। दोसरों संदेश क्यों हो बन स्रिमान न स्रिमति को परिक्षा दुख़ को वेलाउंच, भासटना को प्रियमत पसुपक्ष़ले पनी गरेगाउंच, ज़चले दुख़ परिको वेला एकले अरकुअल 7 दिन चन, तेई इने असल स्रिमान हुन, असल स्रिमति हुन। आधनी ये दर्शक्विन ये सद्ध्यागों मटा मटी कथासार इने उन इने प्रस्वंगों साथै आजलेट विदाचाहांचु विदादीनुस नमस्कार